और इसका एक मतलब यह भी है कि मध्यप्रदेश में अब शिवराज सिंह चौहान यानी मामा जी के अच्छे दिन शायद समाप्त होने वाले हैं।
शिवराज जी की एमपी से निकली सवारी, मोदी जी की लीला है न्यारी। जी हाँ, कुछ दिनों में मध्य प्रदेश के हर गली कूचे में ये नारा जबरदस्त तरीके से गूंजने वाला है। कांग्रेस का करिश्मा चला तब भी, मोदी जी की बाजी चली तब भी। मध्य प्रदेश में जो सौ फीसदी होना तय है वो ये कि मामा अब अज्ञातवास के लिए जल्द ही प्रस्थान करने वाले हैं। और भले BJP ने अपने होठों से खुलकर ये बात नहीं कही हो, लेकिन जो बात BJP अपने होठों में दबाकर चली आ रही है उसे उसकी गुलाम मीडिया जोर जोर से हेडलाइन बनाकर बता और सुना रहे हैं। और ऐसे में तो सुधीर ने कह भी दिया है कि एमपी में मामा के अच्छे दिन जाने वाले हैं। नमस्कार, आदाब, आप देख रहे khabaradda और आपके साथ मैं हूं सुम्बुल ईरम। जी हां, टमाटर से गाल जो लाल स्मृति ईरानी ने आज तक के बाबू मोशाय की की थी, उसी लाल गाल के साथ तिहाड़ी ने BJP की गुलामी अभी भी जारी रखी है। बस बात इतनी सी है कि दिल्ली वाली BJP के गुलाम चौधरी ने एमपी वाली BJP के शिवराज को टाइम्स आउट कह दिया है। और अब जो इन गुलामों की फितरत जानते हैं वो तो जानते हैं कि एक भी शब्द ये लोग बिना अपने आका के अप्रूवल के निकालते नहीं हैं। और ऐसे में Sudhir Chaudhary का मामा शिवराज सिंह चौहान को लेकर यह कहना कि अब उनके अच्छे दिन जाने वाले हैं, अपने आप में एमपी BJP की सारी कहानी कह डालती है। जिस तरह से BJP अपने सांसदों को विधायक बनाने पर आमादा हो चुकी है, वहीं से सारा गणित शुरू हो चुका है कि BJP शिवराज को किनारे लगाने में केवल चार कदम दूर है। BJP का संदेश साफ है कि कई बार कर ली राज तिलक की तैयारी, इस बार आई विदाई की बारी। अगर आपको यकीन नहीं होता तो आप खुद सुधीर से सुन लीजिए कि कैसे वो अपने लाल गाल लेकर मोदी जी वाली लाल आंखें शिवराज सिंह चौहान को दिखाया जा रहा है और कह रहा है कि शिवराज के अच्छे दिन आने वाले समय में अटल आडवाणी वाला युग होने जा रहा है, मतलब इतिहास। सुनिए,
ये भी है कि मध्यप्रदेश में अब शिवराज सिंह चौहान यानी मामा जी के अच्छे दिन शायद समाप्त होने।
आप समझ रहे हैं कि कब पालतू कुत्ते ऐसे भौंकने लगते हैं जब मालिक उनकी नकेल ढीली छोड़ देता है। और शिवराज को गोदी मीडिया से मिल रहा है इस अल्टीमेटम की सारी कहानी ही यही है। BJP को भी पता है कि ये चुनाव जीत जाना उसके लिए आठवें अजूबे से कम नहीं होने जा रहा। और जब जीत की गारंटी कहीं दिखाई नहीं दे रही हो, तब ऐसे समय में आप समझ लीजिए कि BJP बस एक बलि का बकरा ढूंढ रही थी और उसे शिवराज सिंह चौहान से बढ़िया बकरा अपनी हार पर बलि चढ़ाने के लिए भाई मिलेगा नहीं। याद कीजिए, जब 15 साल के शासन के बाद छत्तीसगढ़ में BJP हारी थी, तब उस समय वहां के मुख्यमंत्री रहे रमन सिंह को BJP ने बलि की वेदी पर चढ़ा दिया था।
और अब अगर मध्य प्रदेश में BJP गई तो शिवराज पर सारा ठीकरा फोड़ा जाएगा और जाना स्वाभाविक भी है, क्योंकि मोदी युग की BJP के चाल चरित्र और चेहरे को जो जानते हैं वो जानते हैं कि मोदी कभी हार का आहार खुद नहीं ग्रहण करते, बल्कि वो सिर्फ जीत का सहरा सजाकर बेगानी शादी में भी अब्दुल्ला की तरह दीवाना बनना पसंद करते हैं। और यही कारण है कि BJP ने अंदर खाने गोदी मीडिया को पहले से ही इत्तला कर दिया है कि अगर मौसम बिगड़े तो प्लेन की क्रैश लैंडिंग सीधे शिवराज के चमचमाते सिर पर करना है, क्योंकि मध्य प्रदेश में पोस्टर बट गए हैं और पोस्टर बॉय इस बार भी मोदी हैं। और अगर हाल कर्नाटक जैसा हुआ तो मोदी पहले से ही अपना पैराशूट तैयार किए हुए हैं और इसलिए शिवराज के अच्छे दिन जाने वाले हैं। तो सुधीर के ब्लैक एंड व्हाइट से जो शिवराज सिंह चौहान का भविष्य ब्लैक लग रहा है, उस पर क्या है आपकी राय, हमसे कमेंट सेक्शन में जरूर साझा कीजिए। और हमारे फ्री जर्नलिज्म को आपके सपोर्ट की जरूरत है, वो तभी होगा जब आप जितना ज्यादा यूट्यूब पर ज्वाइन का बटन इस्तेमाल कर हमारे मेंबर बनेंगे और इससे हमारी हौसला अफजाई करेंगे। साथ ही अगर अब तक आपने हमारे चैनल khabaradda को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी कर लीजिए।